Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs. आज हमारे बारी है नेशनल और इंटरनेशनल वे सभी समसामयिकी जो जुलाई के तीसरे हफ्ते में हमारे लिए महत्वपूर्ण हुई होंगी, उनको आज हम डीट डील करने वाले हैं, है ना। तो हमारा जो फॉर्मेट रहता है हम उसी ही फॉर्मेट में इसको डील करेंगे। बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है जो नेशनल और इंटरनेशनल ऐसे समसामयिकी जो हमारे एग्जाम उपयोगी हो, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो आज का वीडियो बहुत हमारा शॉर्ट होने वाला है। आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कुछ ऐसे व्यक्ति जो इस हफ्ते हमारे लिए न्यूज़ में बने रहे हैं, जैसे आपके के पी ओली शर्मा हैं, दूसरी हैं दीपा मलिक, तीसरे हैं आपके रॉकी फ्लिंटॉफ। ये वो लोग हैं जो जुलाई के तीसरे हफ्ते में किसी न किसी कारण से न्यूज़ में बने रहे हैं और हमारे एग्जाम में काम आ सकते हैं। इसके बाद कोई भी हमारे पास में ऐसे महत्वपूर्ण दिवस नहीं है, कोई खास रिपोर्ट्स नहीं है, कोई खास अवार्ड्स भी नहीं है और कोई ऐसे ऑनर्स भी हमें नहीं देखने को मिलते हैं इस बार, ठीक है ना। कोई हमारे पास में चर्चित स्थल है, तो इस बार हमें कुछ बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। हमें जो मुख्यतः देखने मिलेगा वो देखने मिलेगा आपके स्पोर्ट्स के सेक्शन से, है ना। और स्पोर्ट्स के सेक्शन में हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट रहेगा वो है विंबलडन ओपन, क्योंकि ये ग्रैंड स्लैम है, एक ईयर में खेला जाने वाला तीसरा ग्रैंड स्लैम है विंबलडन ओपन। इसके बाद में हम देखेंगे world's first e sports Olympic games होने वाले हैं, उनके बारे में। तीसरा हम देखेंगे U E F A Euro cup जो अभी हाल ही में आयोजित कराए गए थे उसके बारे में। चौथा जो हम देखेंगे वो है international shooting sports federation junior world cup, है ना। इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन यानी कि I S S F द्वारा दुनिया में क्या कराया गया था, मतलब वर्ल्ड कप जूनियर जो आपका है ये ऑर्गेनाइज कराया गया था। और चौथा जो है ये है आपका कोपा अमेरिका दो हज़ार चौबीस। यही पांचवा जो है ये है आपका कोपा अमेरिका चौबीस। यही पांच मुख्यतः हमारे लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। इसके बाद हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट होगा विविध तथ्य में एकमात्र हमारे लिए महत्वपूर्ण चीज है वो है मानस। क्या है देखते हैं। चलिए आज का जो सेशन है उसको शुरू करते हैं। इस हफ्ते हमारे लिए जो महत्वपूर्ण है सबसे ज्यादा सर्वाधिक वो है आपके के पी ओली, के पी शर्मा ओली नामक ये व्यक्ति हैं जो नेपाल के नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। कहाँ के नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं? नेपाल के। और इन्होंने पुष्पा कमल दहल को क्या किया है, रिप्लेस करके नेपाल के ये क्या बन गए हैं, नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। तो ये आगामी एक वर्षों तक आप लोगों के लिए ये जो फैक्ट है ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा फॉर वन ईयर्स।
है ना, क्योंकि हाल ही में नेपाल के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं कौन? के पी ओली। दूसरे जो हमारे पास में व्यक्ति चर्चित रही हैं उनका नाम है Deepa Malik. She is India's first women Paralympic medalist, मतलब ये पहली महिला आपका पैरालंपिक मेडलिस्ट है कौन? दीपा मलिक, भारत की। और इन्हें हाल ही में क्या बनाया गया है? सब रीजनल रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया है किसका? साउथ एशिया का। किसमें? एशियन पैरालंपिक्स कमेटी की। यानी कि जो एशियन पैरालंपिक्स कमेटी है उनके द्वारा साउथ एशिया का रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया है किन्हें? दीपा मलिक को, है ना। तो यहां से ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, दोनों ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि भारत की पहली महिला पैरालंपिक मेडलिस्ट कौन रही हैं, तो वो रही हैं दीपा मलिक। और दूसरी बात क्या है, हाल ही में इन्हें क्या बनाया गया है? साउथ एशिया का सब रीजनल रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया है। किसके माध्यम से? एशियन पैरालंपिक कमेटी के माध्यम से, ठीक है। तीसरे जो हमारे पास में व्यक्ति हैं जो चर्चा का हमारा विषय बने रहे हैं जुलाई के तीसरे हफ्ते में, वो है आपके एंड्रयू फ्लिंटॉफ के बेटे, यानी कि कौन? रॉकी फ्लिंटॉफ। और ये जो रॉकी फ्लिंटॉफ हैं ये बन गए हैं क्या? Youngest player to hit test century for England under nineteen, है ना। मतलब अंडर नाइनटीन की जो कैटेगरी होती है उसमें इंग्लैंड में टेस्ट सेंचुरी बनाने वाले सबसे यंगेस्ट प्लेयर बन गए हैं कौन? रॉकी फ्लिंटॉफ। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए नहीं है, लेकिन आगामी एक महीने तक ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उसके बाद ये हमारे लिए किसी औचित्य का नहीं रह जाएगा ये पर्टिकुलर फैक्ट, ठीक है। तो वही रॉकी फ्लिंटॉफ जो है वो इंग्लैंड के अंडर नाइनटीन के लिए टेस्ट शतक लगाने वाले सबसे कम उम्र के क्या बन गए हैं? खिलाड़ी बन गए हैं। एंड्रयू फ्लिंटॉफ के बेटे रॉकी ने इतिहास में अपना नाम दर्ज करा लिया है। जुलाई का जो तीसरा हफ्ता रहा है उसमें हमारे लिए जो महत्वपूर्ण रहा है वो सबसे ज्यादा हमारे छत्तीसगढ़ सेक्शन से। छत्तीसगढ़ का हमने जो वीडियो पिछले हफ्ते बनाया, पिछले दिनों बनाया था, यानी कि इससे पहले वाले जो दो वीडियोस हैं, छत्तीसगढ़ की समसामयिकी सब्जेक्टिव वे में और छत्तीसगढ़ की समसामयिकी एम सी क्यू फॉर्मेट में, वो दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। और जो नेशनल इंटरनेशनल का सेक्शन है इसमें से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है स्पोर्ट्स का सेक्शन, है ना। तो सबसे पहला जो स्पोर्ट्स का हमारे पास में करंट अफेयर है वो है आपका विंबलडन ओपन।
इसके हाल ही में क्या किए गए थे, आयोजित कराए गए थे मैचेस, जिसके विनर्स हमको मिल गए हैं। और जो मेंस सिंगल का टाइटल होता है, यानी कि पुरुष एकल का खिताब होता है, वो दे दिया गया है किसे, कार्लोस अल्कराज को, है ना। ये स्पेन के क्या है, स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं और इन्हें दे दिया गया है क्या, मेंस सिंगल का टाइटल। तो ये जो कार्लोस अल्कराज हैं, जो स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं, इन्होंने जीत लिया है क्या, मेंस सिंगल का टाइटल, कहां पर, विंबलडन ओपन में। और वहीं जो विमेंस सिंगल का टाइटल है, विमेंस सिंगल का टाइटल जीता है किसने, बारबरा क्रेजेकोवा ने। और ये कहाँ की है, ये चेक रिपब्लिक की एक क्या है, टेनिस प्लेयर हैं। ठीक है, अब ये थोड़ा सा इसके बारे में कुछ हम तथ्य देख लेते हैं। ये जो विंबलडन ओपन का अभी क्या हुआ था, टेनिस ऑर्गेनाइज कराया गया था टूर्नामेंट, वो एक सौ सैंतीसवें एडिशन रहा है, मतलब एक सौ सैंतीसवां संस्करण रहा है किसका, विंबलडन ओपन का। और तीसरा ग्रैंड स्लैम रहा है किसका, हमारे इस वर्ष का। ठीक है, अल्कराज जो है became the youngest tennis player in the open era to win men's single title at Wimbledon and Roland Garros, यानी कि French Open tournament in the same year, है ना। तो हमें यहां से क्या क्या पता चल रहा है, एक पता चल रहा है कि अल्कराज जो है उन्होंने विंबलडन ओपन का क्या जीत लिया है, खिताब जीत लिया है मेंस सिंगल का। दूसरा, ये यंगेस्ट प्लेयर बन गए हैं टेनिस के जिन्होंने विंबलडन और फ्रेंच ओपन एक साथ एक ही साल में जीत लिया है। यानी कि विंबलडन ओपन से पहले जो फ्रेंच ओपन हुआ था हमारा, उस फ्रेंच ओपन को जीतने वाले भी कौन रहे हैं, अल्कराज रहे हैं, कार्लोस अल्कराज। और इन्होंने ही क्या किया है, ये यंगेस्ट प्लेयर बन गए हैं दो टूर्नामेंट्स एक साथ जीतने वाले। ठीक है, इसके बाद में जो अल्कराज हैं, इन्होंने चार ग्रैंड स्लैम्स जीते हैं अभी तक, यानी कि अभी का विंबलडन, इस साल का फ्रेंच ओपन के साथ साथ इन्होंने एक क्या जीत लिया है, यू एस ओपन भी जीता है और एक विंबलडन ओपन इन्होंने पहले भी जीता था। और ये ऐसे व्यक्ति हैं जिनका ग्रैंड स्लैम में हंड्रेड परसेंट का रिकॉर्ड है, मतलब ये आज तक चार ग्रैंड स्लैम का फाइनल खेले हैं ये, और चारों ही ग्रैंड स्लैम के फाइनल्स में ये जीते हैं, यानी कि इन्होंने फर्स्ट वहां पर आकर के गोल्ड मेडल जीता ही जीता है। तो ये कुछ विविध तथ्य हमारे। और यहाँ पर हमारे पास में कौन कौन से आपके प्लेयर्स रहे हैं जिन्होंने जीता है, कौन कौन से इवेंट्स होते हैं इसमें, ये देख लीजिए। मेंस सिंगल होता है जिसको जीता किसने, अभी हमने देखा कार्लोस अल्कराज। विमेंस सिंगल का टाई इसमें इवेंट होता है जिसको जीतने वाली कौन है, बारबरा क्रेजेकोवा।
इसके बाद में मिक्स्ड डबल है जिसको जीतने वाले ये दोनों हैं। विमेंस डबल का आपका गेम होता है जिसमें ये दोनों हो, ये लोग जीते हैं। मेंस डबल में बहुत ज़्यादा हमसे क्वेश्चन इस तरफ से नहीं पूछा जाता है, हमारे लिए जो क्वेश्चन होता है वो इन दोनों सेक्शन से पूछा जाता है। मेंस सिंगल और विमेंस डबल का, विमेंस सिंगल का हम लोगों से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो एटलीस्ट हमको वो पता होना चाहिए। इसके बाद में जो पीएससी का फेवरेट सवाल है ग्रैंड स्लैम के बारे में, ये हमेशा इंफॉर्मेशन लेता ही लेता है। आप लोगों से ये सवाल पूछ देगा कि साल में खेले जाने वाले जो ग्रैंड स्लैम्स होते हैं उनको उनके क्रम के हिसाब से जमाएं, या फिर उससे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो ग्रैंड स्लैम्स हैं उनके शुरुआती वर्ष जब से ये शुरू हुए हैं उसके हिसाब से इनको क्या जमाएं, जो पहले शुरू हुआ उसे पहले, जो बाद में शुरू हुआ उसे बाद में। तो हम ये सारे तथ्य एक बार रिवाइज कर लेते हैं क्योंकि ये सारे वो तथ्य हैं जिन्हें हम हमेशा से पढ़ते आए होते हैं। सबसे पहला क्या है? सबसे पहला खेला जाता है कौन सा? ऑस्ट्रेलियन ओपन, है ना। एक तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन कौन से ग्रैंड स्लैम्स खेले जाते हैं। तो एक होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, दूसरा होता है फ्रेंच ओपन, जिसे हम और किस नाम से जानते हैं? रोलैंड गैरोस के नाम से भी हम इसे जाना जाता है। इसके बाद में तीसरा होता है विंबलडन ओपन और चौथा होता है यूएस ओपन। तो ये चार हमारे पास में क्या होते हैं? ग्रैंड स्लैम्स होते हैं। जो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है यूजुअली उसे कब खेला जाता है? जनवरी के मध्य में। जो फ्रेंच ओपन होता है उसे लगभग मई के अंतिम में या फिर जून की शुरुआत में खेला जाता है। उसी प्रकार जो आपका विंबलडन है इसे जून और जुलाई में खेला जाता है और जो यूएस ओपन होता है इसे अगस्त और सितंबर में खेला जाता है। ये जो फ्रेंच ओपन है और ये जो विंबलडन है इसको जीतने वाले इस बार के एक ही व्यक्ति हैं जिनका नाम है क्या? कार्लोस एल्कराज। और ये बन गए हैं क्या? यंगेस्ट प्लेयर इन दोनों मैचेस को एक साल में जीतने वाले। ठीक है, तो ये वो है जिसमें एक साल में आपके ग्रैंड स्लैम्स कौन पहले होता है कौन बाद में। सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन, फिर फ्रेंच, फिर विंबलडन और फिर यूएस ओपन। लेकिन अगर इनके कोर्ट्स की बात हम करें कि ये कौन कौन से कोर्ट्स में खेले जाते हैं, ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो आपका ग्रैंड स्लैम है ये पीएससी का काफी फेवरेट टॉपिक है। हर दो साल में इसे क्वेश्चन पूछता ही है ये, है ना। तो ये जो ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन है इन दोनों को हम खेलते हैं किस पर? हार्ड कोर्ट में। ये आप लोग याद रखेंगे, ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन यानी कि जो सबसे पहला है और जो लास्ट है साल का, है ना, वो दोनों किस में खेले जा रहे हैं? हार्ड कोर्ट में। ठीक है, और उसी प्रकार जो आपका फ्रेंच ओपन है, फ्रेंच ओपन को खेला जा रहा है किसमें? क्ले में।
फ्रेंच किसमें खेला जा रहा है? क्ले कोर्ट में खेला जाता है। और जो विंबलडन है ये किसमें खेला जाता है? ग्रास कोर्ट में खेला जाता है। ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद जो हमारे लिए तथ्य इंपॉर्टेंट है वो इंपॉर्टेंट है। अभी आप लोगों से सवाल ये पूछा जा चुका है कि जो आपके चारों ग्रैंड स्लैम्स हैं इनको उनके शुरुआती वर्ष के हिसाब से जो पहले आए उसको पहले और जो लास्ट है उसे लास्ट में आप जमाएं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है। अगला जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है वो इसके ईयर ऑफ स्टार्टिंग से मैच the following आप लोगों से पूछा जा सकता है। यानी कि एक तरफ आपको ये चारों ग्रैंड स्लैम्स दे देगा, दूसरे तरफ दे देगा का क्या कि ये कब कब इन्हें सबसे पहली बार खेला गया था। तो जो विंबलडन ओपन है ये सबसे पुराना है और इसे कब खेला गया था? सबसे पहली बार अठारह सौ सतासी में खेला गया था, अठारह सौ सतहत्तर में। वहीं जो यू एस ओपन है इसे सबसे पहली बार खेला गया था कब? अठारह सौ इक्यासी में, यानी कि अठारह सौ इक्यासी में। तीसरा जो है ये है आपका फ्रेंच ओपन और ये हो जाता है कब खेला गया था ये? अठारह सौ इक्यानवे में। और फाइनली जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है इसे कब खेला गया था? तो इसे खेला गया था सबसे पहली बार उन्नीस सौ पाँच में। ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। दूसरा जो स्पोर्ट्स के सेक्शन में हमारे लिए महत्वपूर्ण है वो है आपका world's first e sport Olympic games, यानी कि दुनिया का पहला ई स्पोर्ट ओलंपिक गेम। ये अगले साल दो हज़ार पच्चीस में क्या होने वाला है, इसका आयोजन किया जाना है। और ये घोषणा की गई है किसके द्वारा? इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा जुलाई के तीसरे हफ्ते में इसकी क्या की गई है, घोषणा की गई है। और घोषणा में यह भी बताया गया है कि ये जो ई स्पोर्ट्स ओलंपिक गेम्स होंगे ये कहाँ खेले जाएंगे, तो सऊदी अरेबिया में खेले जाएंगे। तो ये हमारे लिए एक महत्वपूर्ण क्या है, तथ्य होगा। तीसरा हमारा जो है वो है यूरो कप, यानी कि यू ई एफ ए का यूरो कप। अब नाम से ही क्लियर है कि ये जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, यूरोपियन कंट्रीज, इनमें होने वाला क्या है, ये ये है आपका फुटबॉल टूर्नामेंट। ये यूरोप का सबसे बड़ा क्या है, फुटबॉल टूर्नामेंट है। जो दो हज़ार चौबीस का संस्करण था, ये कौन से नंबर का संस्करण था? ये सत्रहवें क्रमांक का क्या है आपका संस्करण रहा है। चौदह जून से लेकर के चौदह जुलाई तक ये क्या हुआ आपका जो यूरो कप है ये चलता गया। और इस बार का जो होस्ट रहा है यानी कि मेजबानी किसने की है, तो जर्मनी ने इस बार की मेजबानी की थी, जिसमें जो टोटल नंबर ऑफ टीम्स जिसने पार्टिसिपेट की थी यूरो कप में वो थे चौबीस टीम्स, यानी कि चौबीस टीमों ने यूरो कप में क्या किया था, पार्टिसिपेट किया था। कहाँ हुआ है ये? जर्मनी में हुआ है। कौन से नंबर का संस्करण था? तो सत्रहवां संस्करण था। कब से कब तक खेला गया है? तो चौदह जून से लेकर के चौदह जुलाई तक ये खेला गया था। अब इसके रिजल्ट्स क्या रहे? रिजल्ट्स ऐसे रहे हैं कि जो स्पेन रहा है इसने फाइनल में इंग्लैंड को दो एक से हरा दिया है या फिर पराजित कर दिया है। और स्पेन ने एक रिकॉर्ड बना दिया है। Spain has created a record by winning the Euro Cup for maximum times, मतलब सर्वाधिक बार winning the Euro Cup for maximum times. और कितने बार जीत गया है इसने? इसने टोटल कुल मिलाकर के इस वाली जीत के साथ मिलाकर के इसने चार बार जो यूरोप का सबसे बड़ा फुटबॉल टूर्नामेंट है उसे जीत लिया है। किसने? स्पेन ने। ठीक है, अब इसमें विविध या फिर स्पेशल फैक्ट क्या था? Euro Cup is played every four year, मतलब हर चार साल में एक बार खेले जाने वाला ये क्या है आपका टूर्नामेंट है। And along with World Cup it is it forms a major event of football in the world. मतलब फुटबॉल का अगर पूरी दुनिया में मेजर इवेंट किसी को माना जाता है तो सबसे पहला है कौन सा आपका? World cup. और वर्ल्ड कप के बाद में दूसरे नंबर पर जो आता है वो है कौन सा आपका? यूरो कप, है ना। वर्ल्ड कप में पूरी दुनिया की टीम्स पार्टिसिपेट कर सकती हैं, लेकिन जो यूरो कप होता है वो जनरली आपका यूरोपियन टूर्नामेंट है फुटबॉल का, हर चार साल में एक बार होता है। स्पेन ने दो हज़ार चौदह का चौबीस का सत्रहवां एडिशन जीत करके एक रिकॉर्ड बना लिया है, क्या? सबसे ज्यादा बार यूरो कप को जीतने का। और ये कितने बार जीत चुके हैं इसे? कुल मिलाकर के चार बार इन्होंने जीत लिया है। ठीक है, इसके बाद में जो फाइनल हमारा या फिर चौथा जो हमारा फैक्ट है स्पोर्ट्स सेक्शन से, वो है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन या फिर अंतरराष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ द्वारा जूनियर विश्व कप का क्या किया गया है, आयोजन कराया गया था। कहाँ आयोजन कराया गया था? पॉपिटो इंग्लैंड में, है ना, पॉर्पेटो इंग्लैंड में इस आ, माफ कीजिएगा, पॉर्पेटो इटली में इसका क्या कराया गया था, आ, आयोजन कराया गया था। कब से कब तक कराया गया है? ये पहली से लेकर के पंद्रह पंद्रह जुलाई तक इसका आयोजन कराया गया था, यानी कि first to fifteen July two thousand twenty four तक इसका आयोजन कराया गया है। भारत का जो इसमें परफॉर्मेंस रहा है वो बहुत ही अच्छा रहा है, इसलिए हमें ये जानना जरूरी है। India bagged two medals and finished third in the tournament after America and Italy. मतलब इंडिया जो रहा है ओवरऑल थर्ड रैंक पर रहा है। फर्स्ट रैंक पर रहा क्यों कौन? अमेरिका। सेकंड पे रहा कौन? इटली। और थर्ड पे रहा कौन? भारत, इंडिया।
है ना। और इसमें हमने कितने मेडल्स जीते हैं? कुल मिलाकर के दो मेडल्स हमने इसमें जीते हैं। एक हमने सिल्वर मेडल जीता है जिसे हमें दिलाने वाले कौन है? भवतेज सिंह गिल। और एक हमने ब्रोंज मेडल जीता है जिसे दिलाने वाली हमें कौन है? सबीरा हैरिस। ठीक है, ये दो हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्या रहे हैं इस बार के फैक्ट्स रहे हैं। ठीक है, तो हमें सिल्वर मेडल दिलाने वाले कौन है इस बार? भवतेज सिंह गिल। और ब्रोंज मेडल दिलाने वाली हमें कौन है? सबीरा हैरिस हैं। कुल मिलाकर के हमने दो ही मेडल जीते हैं और ओवरऑल किस रैंक पर हम रहे हैं? थर्ड रैंक पर रहे हैं। ठीक है, इसके बाद में जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है वो है आपका कोपा अमेरिका दो हज़ार चौबीस। अब ये जो कोपा अमेरिका दो हज़ार चौबीस है ये भी आपका क्या है? फुटबॉल कंपटीशन ही है। और ये जो फुटबॉल कंपटीशन है, जैसे यूरो कप हमारे पूरे यूरोप के लिए होता है, वर्ल्ड कप पूरे विश्व के लिए है, वैसे ही ये जो अमेरिका है, आ, कोपा अमेरिका है, ये अमेरिका की सबसे बड़ी क्या है? फुटबॉल टूर्नामेंट है। The two thousand twenty four Copa America was the forty eighth edition of Copa America, the quadrennial international men's soccer championship organized by South American football ruling body CONMEBOL, CONMEBOL जो भी है ये कॉनमेबॉल नामक ये क्या है आपका ऑर्गेनाइजिंग या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है अमेरिका के फुटबॉल की। और इसके द्वारा आयोजन कराया गया था किसका? अड़तालीसवें कोपा अमेरिका टूर्नामेंट का, जो क्या है एक सॉकर टूर्नामेंट है ओवरऑल अमेरिका का। इसको कहां पर आयोजित कराया गया था, स्थल क्या था इसका? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। कब से कब तक आयोजन कराया गया? बीस जुलाई बीस जून से लेकर के चौदह जुलाई दो हज़ार चौबीस तक। और इसमें रिजल्ट क्या रहा? अर्जेंटीना ने सोलहवीं बार ये खिताब जीत लिया। यानी कि जो अर्जेंटीना रही है वो जो अड़तालीसवां संस्करण है कोपा अमेरिका का, उसे जीत करके सोलहवीं बार इसने क्या कर लिया है? टाइटल अपने नाम कर लिया है। तो अगर यूरो कप की बात करें तो उसमें किसने अपना जीत हासिल की है? वो है स्पेन। और कोपा अमेरिका में किसने अपनी जीत हासिल की है? तो अर्जेंटीना। ये दोनों ही हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी चीज जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रही है वो क्या है? विंबलडन ओपन, जो साल का तीसरा ग्रैंड स्लैम है, उसे जीतने वाले मेन सिंगल टाइटल किसे मिला है? कार्लोस अल्कराज को मिला है। विमेन सिंगल टाइटल किसे मिला है? तो क्रेजेकोवा, बारबरा क्रेजिकोवा को मिला है। जो आपके अल्कराज हैं वो स्पेन के फुटबॉल प्लेयर हैं, और वहीं माफ कीजिएगा स्पेन के क्या हैं? टेनिस प्लेयर हैं। और जो बारबरा क्रेजिकोवा हैं वो चेक रिपब्लिक की क्या है? टेनिस प्लेयर हैं। ये सभी चीजें आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रही हैं इस बार, है ना। और क्या चीज छूट रही है? कोपा अमेरिका हो गया, ये इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन में हमें दो मेडल मिले हैं। हमने ओवरऑल थर्ड रैंक पर क्या किया है?
फिनिश किया है इसमें I S S F द्वारा जो जूनियर वर्ल्ड कप का ऑर्गेनाइजेशन कराया गया था उसके द्वारा। इसमें हमारे कौन कौन से मेडल्स आए हैं? एक सिल्वर मेडल और एक ब्रोंज मेडल हमने जीता है। सिल्वर जीतने वाले भवतेज सिंह हैं, ब्रोंज जीताने वाली कौन है? सबीरा हैरिस हैं। ठीक है, फाइनली हमारे लिए जो विविध तथ्य है वो है आपका मानस। अब ये जो है हमारे भारत सरकार द्वारा भारत सरकार द्वारा मादक पदार्थ निदेश निषेध सूचना केंद्र के रूप में मानस को लॉन्च किया गया है। मादक पदार्थ निषेध सूचना केंद्र के रूप में किसे लॉन्च किया गया है? मानस को लॉन्च किया गया है। और एक ये क्या है? ईमेल सर्विस है। मानस जो है ये क्या है आपका? ईमेल सर्विस है। किसके अगेंस्ट में? जो नशे होते हैं उसके अगेंस्ट में, नारकोटिक्स के। यानी कि अगर आप लोगों को कोई दिखता है व्यक्ति जो नशे का या तो सेवन कर रहा हो या दूसरों को कराने के लिए प्रेरित कर रहा हो या फिर उसकी ट्रैफिकिंग में संलिप्त हो, तो आप लोग बिना झिझके इस मानक जो ईमेल सर्विस है यहाँ पर आप अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करा सकते हैं। आप लोगों की आइडेंटिटी को बिना रिवील किए हुए एक्शन लिया जाएगा। और इस मानस पोर्टल के साथ साथ में लॉन्च किया गया है क्या? भारत का पहला India's first toll free anti narcotics helpline number, यानी कि भारत का पहला टोल फ्री मादक पदार्थ विरोधी हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है। और ये नंबर क्या है? उन्नीस सौ तैंतीस, वन नाइन नाइन थ्री। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, इस साल आप लोगों के किसी न किसी एग्जाम में आप लोगों को देखने को जरूर मिलेगा, है ना। तो एक तो मानस का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, पहला पता होना चाहिए मानस क्या है। मानस भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया एक क्या है? ईमेल सर्विस है। किसके लिए? एंटी नारकोटिक एक्टिविटीज के लिए। मानस ईमेल सर्विसेज के साथ में एक भारत का पहला toll free helpline number release किया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। किसके लिए? एंटी नारकोटिक्स के लिए। और ये नंबर कौन सा है? उन्नीस सौ तैंतीस। एक एक फैक्ट आप लोगों के लिए बेहद ज्यादा इंपॉर्टेंट है। This initiative monitored by Narcotics Control Bureau aims to create a user-friendly platform for addressing issues such as drug trafficking, illegal sales and rehabilitation. This move aligns with India's zero tolerance policy against drug trafficking. यानी कि हमारा जो भारत देश है इसमें हम क्या करते हैं, ड्रग ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट में हमारी जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। हम बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं करेंगे कि हमारे युवाओं को कोई नशे के पदार्थ या नशे की सामग्रियां उपलब्ध कराए। और इसी जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के साथ ही हमने क्या किया है, मतलब इसी के ही आधार पर हमने लॉन्च किया है मानस।
जिसका फुल फॉर्म क्या है? मादक पदार्थ निषेध सूचना केंद्र, है ना। ये एक क्या है? ईमेल सर्विस है एंटी नारकोटिक्स के लिए। और इसके साथ में जो हमने anti narcotics toll free number, helpline number जो जारी किया है वो है क्या? Nineteen hundred thirty three, one nine three three. तो यहां पर हमारे लिए खत्म होता है वे सभी राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय महत्वपूर्ण चीजें जो हमारे एग्जाम उपयोगी हो सकती हैं। आप हमारे चैनल पे बने रहिएगा। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।